हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम pendrive या एसडी कार्ड से डेटा को अपने पीसी में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको पूरा बताऊंगा, ये बिल्कुल रियल तरीका है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। So without wasting any time let's begin with this video. तो फ्रेंड्स, इसके लिए पहले हमें राइट क्लिक करना है यहाँ पर और रिफ्रेश कर लेना अपने पीसी को। हम टू या थ्री टाइम कर सकते हैं इसे। देन गाइस, आपको माई computer ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, मैं इसे फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। नाउ गाइस, आपको जो आपकी रिमूवेबल डिस्क या एसडी कार्ड या pendrive है उसे आपको इंसर्ट करना है। ये मैंने इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करने के बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ये कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, रिमूवेबल डिस्क। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका इंटरनल डेटा यहाँ पर शो होने लगेगा। तो जैसे मुझे ये थ्री फाइल्स मुझे ट्रांसफर करनी है तो मैंने ये सिलेक्ट की। देन गाइस, आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। आप इसे चाहें तो कट भी कर सकते हैं। कट करेंगे तो ये pendrive से रिमूव होकर वहां पर आ जाएगा। अगर आप कॉपी करेंगे तो ये यहाँ पर भी रहेगा और वहां पर भी आ जाएगा। तो मैं इसे कट कर लेता हूँ। देन गाइस, आपको जहाँ पर इसे पेस्ट करना हो वहां पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं आपको कहीं भी करके दिखा देता हूँ, जैसे मुझे यहाँ पर करना है। सो फ्रेंड्स, आपको अगेन राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पेस्ट का। तो फ्रेंड्स, आपको ये पेस्ट में क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये वीडियोस आ गई हैं। मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये सक्सेसफुली यहाँ पर आ चुकी हैं, ट्रांसफर हो गई हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम अपने pendrive से पीसी में ट्रांसफर कर सकते हैं किसी भी डेटा या फाइल को। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ढेर सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ।